हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ कुछ बातें शेयर कर रही हूँ जिससे हम तो कुछ ऐसी गलती कर बैठते हैं जिससे हमारे स्किन की इतनी सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, जो सारी प्रॉब्लम हमें भुगतना पड़ता है। और कुछ गलती के चलते हमारी स्किन भी ख़राब हो जाती है, डल हो जाती है। हम क्या क्या लगा बैठते हैं हमें पता ही नहीं चलता है। सुंदर दिखने के चलते लोग क्या क्या कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप अगर शैम्पू अगर यूज करते हो तो प्लीज़ फेस पे अप्लाई ना करें करें, इससे आपके स्किन में हार्म पहुँच सकता है। स्किन आपकी मतलब डल हो सकती है, पिंपल्स निकल सकते हैं, छाई पड़ सकती है, स्किन रफ हो सकती है, आपकी ब्राइटनेस गायब हो सकती है। तो ये सारी बहुत सारी ऐसी चीज़ है जो आपके स्किन से जुड़ी हुई है, सारी आपकी ख़त्म हो जाएगी। आप जितना भी चाहोगे आपकी ग्लोइंग फेस नहीं आ सकती है। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, आप लोग अब जो भी फे, फे मतलब देखते हो, आप शैम्पू को कभी भी फेस पे अप्लाई मत करिएगा। हाँ, आपको अगर अप्लाई करना है तो आप अपने हाथों पैरों पे अप्लाई करें, उससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि शैम्पू बालों के लिए बना है, फेस के लिए नहीं। फेस के लिए तो ऑलरेडी साबुन, फेस वॉश अवेलेबल है, तो आप वही यूज करें। शैम्पू को भूल कर भी अपने फेस पे ना लगाएं, इससे आपको आपको बहुत सारी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। करना आपको लगाना है तो बेसन, मतलब मैंने बहुत सारी ऐसी वीडियो डाल रखी है जो आप फेस पे अप्लाई कर सकते हो, लेकिन शैम्पू को प्लीज़ स्किप करिएगा। आप इसे हाथों पैरों तक ही सीमित रखें, फेस तक ना ले जाएं। और अगर आपको हाथों पैरों की गंदगी को रिमूव करना है तो आप ये टिप्स को फॉलो कर सकते हो, लेकिन हाँ, फेस की गंदगी को रिमूव करना है तो प्लीज़ शैम्पू को स्किप करिएगा, क्योंकि शैम्पू हमारे स्किन के लिए हार्मफुल है। उसे आपको पता है कि हमारे स्किन के साथ क्या-क्या हो सकती है, परेशानियां आपको झेलनी पड़ सकती है। तो अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल है तो प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए वीडियो ये बनाई हूँ खासकर कि अगर आप फेस पे अगर आप इसे अप्लाई करते हो तो प्लीज़ अप्लाई मत करिएगा, इसे बंद कर दीजिए और अपने हाथों पैरों को चमकाइए शैम्पू से और अपने स्किन का अच्छे से अच्छे केयर रखिए, केयर ध्यान रखिए। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो मेरा आई थिंक आप लोगों को अच्छा लगा होगा। फ्रेंड्स, अगर अच्छा लगा होगा थोड़ा सा भी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ताकि मैं मैं जो भी वीडियो डालूँ आपके तक पहुँच सके। तो आप देख सकते हो मेरा हाथ बहुत ही ज़्यादा ब्राइट हो।